हेलो फ्रेंस स्वागत आप सभी का विलेच कड़ाई चैनल में यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा और अपने कमेंट में लिखकर जरू भेजिएगा तो मैं आज एक रेश्पी सेयर करने वाली हूँ जो बहुत हेल्दी है और टेस्टी भी है गाव में बहुत ही सब लोग यह बनाते हैं और मैं आपको बता दू इसकी पत्तियों और फूल और इसके फॉल तीनों की ही रेश्पी बनाई जाती है तो यह देखे यहाँ पर हम आ गये हैं सहजन की पेड़ के पास तो हम आज बनाने वाले हैं सहजन की फूल की रेश्पी और हमने सहजन की भी सबजी बनाई हुई है उसका वीडियो भी आप देख सकते हैं तो यहाँ पर सहजन का फूल देख सकते हैं आप बहुत अच्छे से फूला हुआ है तो हम सहजन के फूल को ही यहाँ पर आज तोड़ेंगे तो सहजन के फूलों को हम बहुत अच्छे से देख करके तोड़ लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सहजन के फूल बहुत अ तो यहां पर हमने सहजन के फूलों को जरूत के हिसाब से तोड़ लिया है अब चलते हैं घर की तरफ तो सहजन के फूलों को लेकर हम घर आ गए हैं तो इसमें से जो ताजे ताजे फूल हैं आप देख सकते हैं जो ढूड़ी है इसकी वो हम तोड़ लेंगे इसमें से और हम इसकी डंठल को और इसमें से जो सुखे सुखे फूल है वो हम इसमें से निकाल देंगे तो इसी तरह से हम फूलो को और इसकी ढूड़ी को इसमें से जंठल में से तोड़ करके अलग कर लेंगे तो यहाँ पर हमने फूलो और ढूड़ी को तोड़ करके अलग कर लिया है अब हम फूलो को पानी में दो लेते हैं बहुत अच्छे से इसको हम साफ कर लेंगे तो यहाँ पर हमने फूलो को धो करके अलग कर लिया है अब इसको हम प्लेट में रख लेते हैं अब हम पतीले में पाई डाल लेते हैं अब हम पतीले के उपर छेद वाली थाली रखेंगे आप इसकी जगह पर चलनी भी रख सकते हैं अब हमने जो सहजन का फूल लिया हुआ है वो थाली के उपर रख देंगे अब हम इसको भाप से इसको पकाएंगे अब हम इसको ढख देते हैं और इसे पकने देते हैं तो चलिए ढखका नटा कर देखते हैं ये देखिए काफी अच्छे से ये भाप से पक चुका है आप देख सकते हैं इसका कऱर बदल चुका है तो इसे हमने भाप में पका लिया है अब ठाली को नीचे रख देते हैं अब हमें इसे दूसरे प्लेट में निकाल लेना है और ठंडा होने देना है अब हम इसको प्लेट में अच्छे से चारो तरफ फैला देते हैं तो चलिए इसको हम धूप में प्हला देते हैं तो इसको हम धूप में तब तक सुखाते हैं इसका जो पानी वाला नमी है बस वो सूख जाए साले दिखा देते हैं तो यहां काली मिर्च ले रखी है सरसो के दाने ले रखी है जीरा ले रखा है मेथी ले रखी है और यहां पे हमने मंगरे ले रखी है और यहां पे हमने सौंप ले रखा है और यहां पे हमने लाल मिर्च ले रखी है यहां पे और यहां पे हमने ले ले लिया है और यहां पर कस्मेरी लाल मिर्च ले रखी हल्दी पाउडर ले रखा है अजवाइन ले रखा है और यहां पर हमने काला नमक ले रखा है तो जो हमने छोटे प्लेट में मसाले ले रखे थे वो डाल करके हम भून लेते हैं सबसे पहले तो यहां पर हमने छोटे म मसाले को भून लिया है इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं अब यहां पे हम जो साबोद धनिया है लाल मिर्च है और यहां पे हमने जो सौपले रखी है वो डाल करके भून लेते हैं तो यहां पे हमने सारी चुजों को भून करके रख लिया है अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं तो सिल्बटे पे हैं सबसे पहले रख लेते हैं लाल मिर्च और हमने जो मसाले भून करके रखे थे सारे वो हम रख लेते हैं इस पे और इसे पीस लेंगे तो इसे हम दरदरा सा ही पीसेंगे बहुत ज़्यादा महीन हमें इसे नहीं पीसना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सैजन की फूल में जो माश्चर था वो सूख चुका है अब हम इसको जो है चलिए आचार बनाना सुरू करते हैं तो सबसे पहले जो हमने भूभूने वे मसाले को पीस कर रखा हुआ था वो डालेंगे इसमें अब हम यहाँ पर डाल देते हैं कस्मेरी लाल मिर्च इसे भी हम फैला कर डालेंगे और हल्दी पाउडर रा देते हैं इसमें अब हम यहाँ पर डाल देते हैं काला नमक और इसमें डाल देते हैं साधा नमक, साधा नमक हम थोड़ा सा जाधा डालेंगे, ताकि अचार हमारा काफी दिन तक चले तो अब हम इसमें डाल देते हैं नीबू करस तो नीबू करस यहाँ पर मैंने दो लिया हुआ है वो डाल देते हैं इसकी जगह पर आप सिरका भी डाल सकते हैं तो यहां पर मैंने सर्सो का तेल ले रखा है यह कच्छा सर्सो का तेल ले रखा है मैंने आप चाहे तो इसे गरम करके भी ले सकते हैं तो इसे डाल देते हैं हम यहां पर तो यहां पर मैं दो ढखकन यहां पर डाल रही हूं सर्सो का तेल यानि दो बड़े चमस यहां पर सर् अच्छे से मिला लिया है देखने में काफी सुन्दर अचार लग रहा है तो यहां पर हमारा अचार बनकर के तयार हो चुका है सहजन के फूल का आचार हमारा यह तयार हो चुका है तो जिस जार में आप भरें वो जार अच्छे से सुखा हुआ होना चाहिए और आचार बनाते समय आपका हाथ भी साफ सुत्रा होना चाहिए तभी आपका आचार जो है अच्छे से बनेगा और काफी दिन तक चलेगा भी तो अचार को हमने भर लिया है अब इसका हम धक्कन लगा कर रख देते हैं तो ये अचार चार से पांद दिन बाद ये खाने लाइक तयार हो जाएगा तो हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और अपने परिवार का ध्यान रखिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद